मैंने Chimney tray का एक छोटा सा वीडियो अपलोड किया था तो बहुत सारे लोगों का कमेंट आया कि पूरा वीडियो बनाइए। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम Chimney tray के बारे में जानेंगे। जिन लोगों ने distillation column का फैब्रिकेशन किया होगा या फिर मेंटेनेंस किया होगा उनको पता होगा कि Chimney tray क्या होता है, और जिनको नहीं पता वो थोड़ा सा देख लें और समझ लें कि Chimney tray क्या होता है, उसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं और उनके क्या यूज होते हैं, उनके क्या ड्रॉबैक्स होते हैं, ये सारी चीजों पर आज हम बात करेंगे। So first of all start with intro. So the chimney tray और collector tray as it is often called is designed to collect liquid for one of two reasons. First, to draw off a product or pump around streams. Or second, at the same time that a chimney tray is collecting liquid, it must be designed to provide good vapor distribution to trayed and packed sections above it. अरे भाई बता रहा हूं, बता रहा हूं, कंफ्यूज मत हो। कहने का मतलब ये है कि Chimney tray को हम कलेक्टर ट्रे भी कहते हैं। आईएएस वाला कलेक्टर मत समझना भाई, कलेक्टर मतलब जो किसी चीज को कलेक्ट करता है, इकट्ठा करता है, उसे हम कलेक्टर कहते हैं। तो Chimney tray को एक तरह से हम कलेक्टर ट्रे भी कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं, जो कि इस तरीके से लिक्विड को कलेक्ट करता है कि हम वहां से प्रोडक्ट को पूरे तरीके से ड्रॉ ऑफ यानी निकाल सकते हैं या फिर स्ट्रीम को फिर से हम पंप कर सकते हैं, लाइक पंप अराउंड कर सकते हैं। दूसरी बात कि Chimney tray को इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि वेपर को अच्छे तरीके से यानी Chimney tray के ऊपर जो भी ट्रे या पैकिंग होता है उस पर सही तरीके से वेपर को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करता है। I hope समझ में आया होगा Chimney tray के बारे में क्या बातें हो रही हैं। चलो थोड़ा सा पार्ट्स के बारे में समझते हैं कि Chimney tray के अंदर कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। अगर इसके पार्ट्स के बारे में मैं बात करूं तो कुछ पार्ट्स के नाम आप याद रख सकते हैं, जैसे कि जो पूरा ट्रे होता है उसे हम कलेक्टर पैनल कहते हैं। जैसे अगर दूसरे ट्रे की बात की जाए, जैसे सीव ट्रे हो गया, वाल्व ट्रे हो गया, बबल कैप ट्रे हो गया, तो उसको एक्टिव पैनल कहा जाता है। उसी तरीके से जो Chimney tray का जो पैनल होता है उसे कलेक्टर पैनल कहते हैं। उसके बाद ये एक राइजर होता है उसके अंदर, जिसके अंदर से वेपर बाहर निकलता है। तो राइजर के साथ में ऊपर में एक हैट लगा होता है जिसे सपोर्ट करने के लिए हैट सपोर्ट हम लगाते हैं। इसके बाद डाउन कमर बीम होता है, डाउन कमर प्लेट होता है, वियर होता है, वियर ब्लॉक्स होते हैं, डाउन कमर स्टीफनर लगाया जाता है, डाउन कमर ब्रेसेस होते हैं, सील प्लेट होती है, नट बोल्ट्स इत्यादि बहुत सारे पार्ट्स लगे होते हैं Chimney tray के साथ। ये सारे मिलकर एक पूरा Chimney tray बनाते हैं। आगे जब भी कभी हम ट्रे के पार्ट्स के बारे में बात करेंगे तो डिटेल से इसके बारे में हम समझेंगे कि इनका क्या-क्या काम होता है। अब थोड़ा सा देखते हैं कि Chimney tray का यूज क्यों किया जाता है। हो सकता है आपसे ये इंटरव्यू में भी पूछ लिया जाए, जब भी आप कभी distillation column के इंटरव्यू देने के लिए जाएं या फिर मेंटेनेंस के बारे में जब आप इंटरव्यू देने जाएं तो हो सकता है आपसे कभी पूछ लिया जाए। तो सबसे खास यूज इसका ये होता है कि ये लिक्विड के लीकेज को मिनिमाइज करता है अपने नीचे वाले सेक्शन में, यानी Chimney tray के नीचे वाला जो सेक्शन होता है उसमें लिक्विड को नहीं जाने देता है, क्योंकि ये पूरा पूरा पैक होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब कॉलम के किसी सेक्शन के लिक्विड को विड्रॉन करना हो यानी खाली करना हो तो हम Chimney tray का यूज करते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि जब भी कभी इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स को फिर से कॉलम में पंप करना हो तो वहां Chimney tray का यूज किया जाता है। इसके बाद जब कॉलम के किसी सेक्शन से ज्यादातर लिक्विड यानी लगभग लगभग पूरा लिक्विड को बाहर निकालना हो तब भी हम Chimney tray का यूज करते हैं। इसके अलावा जब कभी हमें कॉलम के अंदर दो लिक्विड फेज को सेपरेट करना हो, मतलब एक कॉलम में अलग-अलग लिक्विड होते हैं, अलग-अलग फेजेस होती हैं, तो उन दो अलग-अलग फेज को जब सेपरेट करना हो ताकि वो एक दूसरे के साथ मिक्स ना हो पाए, तो उसे सेपरेट करने के लिए भी हम Chimney tray का यूज करते हैं। देखो भाई, जिसके पास खूबियां होती हैं कुछ ना कुछ खामियां तो होती ही हैं, तो Chimney tray के कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं जिसे हम जान लेते हैं। तो सबसे मेन ड्रॉबैक इसका ये है कि ये कॉलम के अंदर हाइट बहुत कंज्यूम करता है, मतलब लगभग दो ट्रे का जगह अकेले ही खा जाता है, इसलिए कॉलम की हाइट भी बढ़ जाती है, इसलिए इसे मोर एक्सपेंसिव अरेंजमेंट भी माना जाता है। इसके अलावा Chimney tray के अंदर हाई प्रेशर ड्रॉप भी होता है, जो कि Chimney tray का एक मेजर डिसएडवांटेज माना जाता है। तो Chimney tray के ऊपर एक छोटी सी जानकारी बस आज के लिए इतना ही। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको इस वीडियो में क्या समझ आया और क्या नहीं समझ में आया। मुझे पता है अगर बहुत सारे लोगों को कुछ नहीं समझ में आया होगा तो ये इसलिए कि हो सकता है आपने कॉलम के अंदर काम नहीं किया है। जब भी आप कॉलम के अंदर काम करेंगे या काम करने का मौका मिलेगा तो काफी हद तक ये सारी चीजें समझ में आएंगी। तब एक बार आप इस वीडियो को एक बार जरूर देखना, तब आपका कॉन्सेप्ट लगभग लगभग क्लियर होगा। और जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर जाना। और अगर चैनल पर आप नए हो तो देखो बगल में लाल रंग का एक सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको ऐसे दबाना कि वो अपना रंग बदल ले, और घंटे को भी बजा देना ताकि आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो जल्दी मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।